हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका RekhaRecipe में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Easy Sambar की रेसिपी। अगर आपको सांभर खाने का मन है, आपके पास टाइम बहुत ही कम है, तो आप ये मेरे तरीके से सांभर को बनाइएगा। बहुत ही कम टाइम में बन जाने वाले सांभर है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ में बनाऊंगी। घर में जो सामान है वही मैं यूज करूँगी, आपको बाज़ार से कुछ लाने का ज़रूरत नहीं है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सांभर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा कप arhar का दाल लिया है। सांभर में arhar का दाल का स्वाद बढ़िया आता है, आप कोशिश करें arhar का दाल ही लेने का। अब हम दाल को दो से तीन बार अच्छे से धो लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दाल को ठीक से धो लिया है। अब हम दाल को कुकर में डाल देंगे। कुकर में डाल दें और यहीं पर एक गिलास पानी डालेंगे। दाल में पानी डाल दें, कम और ज़्यादा बाद में भी आप देख सकते हैं। अभी एक गिलास पानी डालें। इसके बाद इसमें मसाले डालेंगे। मसाले में लहसुन डालें, मैंने यहाँ पर आठ दस लहसुन डाला। पूरा सांभर बनाने में एक प्याज हम यूज करेंगे, तो मैंने आधा प्याज अभी डाल दिया। और यहीं पर एक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। तो टमाटर को भी मैंने छोटे टुकड़ों में काटा है। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी डाल दें यहीं पर। और यहीं पर स्वाद अनुसार नमक डाल दें। आधा चम्मच नमक लग जाएगा इसमें। सभी चीज़ों को डालकर ठीक से मिला दें और कुकर को बंद करके कुकर में तीन से चार सीटी लगाएं, या दाल जब तक अच्छे से पक ना जाए उतना सीटी लगाएं। और उसके बाद कुकर को ठंडा होने के बाद खोलें। अब हम सब्जी देख लेते हैं। सब्जी में मैंने यहाँ पर बैंगन, आलू, थोड़े से लौकी है और थोड़े से यहाँ पर सहजन यूज किया है। आप अपने मनपसंद की सब्जी ले सकते हैं इसमें, बस करेला को छोड़ के। तो चलिए अब हम सांभर बनाने के अगले की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर कढ़ाई गर्म होते हैं, उसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल ज़्यादा ना डालें, दो चम्मच ही तेल डालें। यहाँ पे तेल जैसे ही गर्म होता है उसमें दो चुटकी हींग डालें। तो मैंने ये वाला हींग यूज किया है, आपके पास जो हींग है वो डालें। हींग डालने के बाद इसमें थोड़ा सा मेथी दाना डालें। फ़ौरन को ठीक से पकने दें और यहीं पर आधा चम्मच सरसों के दाने डालेंगे। ये तीनों फ़ौरन बहुत ज़रूरी होता है सांभर में। इसके बाद कटा हुआ प्याज डालेंगे और थोड़ा सा कड़ी पत्ता डालेंगे। कड़ी पत्ता है आपके पास तो ज़रूर डालें। अब इन सारी चीज़ों को ठीक से भून लें। इन चीज़ों को आप जितने अच्छे से भूनेंगे दाल में उतना ही अच्छा सौंधी सौंधी खुशबू आएगी, तो हमारा सांभर का स्वाद अच्छा आएगा। यहाँ पर कटा हुआ सब्जी डाल दें। तो सारे सब्जी को डाल दें। सब्जी डालने के बाद इसको भूनना नहीं है, बस ठीक से मिला लें, ऐसे चला लें। सारे मसाले हमने पहले ही दाल में दे दिया, तो इसमें मसाला नहीं डालना है। यहाँ पर इसमें जो हमने दाल उबाल के रखा है वो दाल डाल दें। दाल को अच्छे से मिला के इसमें डाल दें।
यहाँ पर आप एक बार नमक चेक कर लें। अगर आपको सब्जी में दाल डालने के बाद लगे कि नमक फीका है, थोड़ा सा नमक ऊपर से डाल दें। अगर आपको सांभर की कंसिस्टेंसी ज़्यादा गाढ़ा लगे तो यहाँ पर आप आधा गिलास पानी डाल दें। पानी को यहीं पर ऐड कर दें। इसके बाद इसमें दो चम्मच इमली का रस डालेंगे। इमली को मैंने पहले से पानी में भिगो के रखा था और उसका बीज और छिलका निकाल दिया। सांभर में इमली ज़रूरी होता है तो इमली ज़रूर डालें। यहाँ पर मैं आपको दाल का कंसिस्टेंसी दिखा रही हूँ। अब क्या करेंगे, सारी सब्जी को कुकर में डालेंगे। सावधानी से डालें। यहाँ पर आप चाहे तो सांभर को कढ़ाई में भी पका सकते हैं, लेकिन कढ़ाई में जब आप सांभर पकाएंगे तो वो 10 से 15 मिनट का टाइम लगेगा। तो मैं आपको झटपट वाला सांभर बता रही हूँ, इसलिए मैंने उसको फिर से कुकर में डाला और कुकर को बंद करके यहाँ पर एक सीटी लगाएंगे। कुकर में सिर्फ एक सीटी ही लगाना है, नहीं तो हमारे सब्जी ओवर कुक हो जाएगी, तो इस बात का ध्यान रख। कुकर को ठंडा होने के बाद खोलें। तो यहाँ पे हमारा सांभर बन के तैयार है। इसके ऊपर सब थोड़ा सा धनिया का पत्ता ऐसे स्प्रिंकल कर दें, इससे स्वाद अच्छा आता है। और ये देखिए हमारा बहुत ही झटपट और जल्दी बन जाने वाला सांभर बन के तैयार है। इसमें बस ध्यान रखने वाली ऐसी कोई बात नहीं है। बस जब आप सब्जी डालने के बाद कुकर में सीटी लगाते हैं तो एक ही सीटी लगाएं। अगर ज़्यादा सीटी लगाएंगे तो सब्जी गल जाएगा, तो सांभर का सही स्वाद नहीं आएगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर।